हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखेंगे DELED 3rd Semester का सामाजिक अध्ययन विषय और ये है आपका Pawan Series। तो दोस्तों, यहाँ पर हम लोगों ने 90 क्वेश्चन देखे थे। आज ये आपका है पार्ट नंबर 4, जिसमें हम आज भी 30 क्वेश्चन ही देखेंगे। तो आप अपना कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मुझे कि कितने क्वेश्चन आपके सही हुए। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 91 से। मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ स्थानांतरित स्थानांतरित की थी? लाहौर, आगरा, कराची, देवगिरी, दौलताबाद। तो दोस्तों, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी कहाँ से, दिल्ली से कहाँ स्थानांतरित की थी? तो देवगिरी से दौलताबाद उसने स्थापित की थी, ये स्थानांतरित की थी। तो द ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 92 देखिए, कार्ल मार्क्स कहाँ का निवासी था? जर्मनी, फ्रांस, रूस और इटली। तो कार्ल मार्क्स जो था ये था जर्मनी का निवासी। और क्वेश्चन नंबर 93 हम देखेंगे, प्रथम विश्व युद्ध की समाप्ति कब हुई? 11 नवंबर 1916 को, 11 नवंबर 1920 को, 11 नवंबर 1922 को, 11 नवंबर 1918 को। तो प्रथम विश्व युद्ध की जो समाप्ति हुई थी वो हुई थी 11 नवंबर 1918 को। क्वेश्चन नंबर 94, राष्ट्रपति राज्यसभा में कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है? 14, 16, 12 और 13। तो राष्ट्रपति राज्यसभा में 12 सदस्यों को मनोनीत कर सकता है। तो यहाँ पर हमारा सा ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों देखिए, इसमें जितने भी क्वेश्चन दिए हैं ये सारे आपके एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन हैं, तो हर एक क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन नंबर 95 हम देखेंगे, प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलाता है? कौन दिलवाता है? उच्चतम न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति, लोकसभा का अध्यक्ष, राज्यसभा का अध्यक्ष। तो यहाँ पर 95 का जो सही आंसर हो जाएगा, प्रधानमंत्री को शपथ कौन दिलवाता है? वो दिलवाता है राष्ट्रपति, यानी कि बा ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 96 हम देखेंगे, लोकसभा के सदस्यता के लिए उम्मीदवार की आयु कितने वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए? 18 वर्ष, 21 वर्ष, 24 वर्ष और 25 वर्ष। यहाँ पे लोकसभा के सदस्यता के लिए उम्मीदवार की जो आयु होनी चाहिए वो होनी चाहिए 25 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 97, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा कहाँ है? बहराइच, फतेहपुर सीकरी, जौनपुर और अजमेर। तो 97 का जो सही आंसर है वो हो जाएगा फतेहपुर सीकरी में। तो शेख सलीम चिश्ती की दरगाह है फतेहपुर सीकरी में। और क्वेश्चन नंबर 98 हम देखेंगे, विश्व मौसम संगठन का मुख्यालय कहाँ है? प्राग, लंदन, जिनेवा, रूस। तो यहाँ पर विश्व मौसम संगठन का जो मुख्यालय है वो कहाँ पर है? वो जिनेवा में है। तो मुख्यालय भी आप याद रखिएगा। 99 नंबर क्वेश्चन है, ध्रुवीय राष्ट्रों का नेतृत्व किसने किया? Hungary, Italy, Austria, Germany. तो ध्रुवीय राष्ट्रों का नेतृत्व किसने किया था? वो किया था जर्मनी ने। Next question, question number hundred, Bharat में हरित क्रांति की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ ईस्वी में, उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी, चौरासी ईस्वी में और उन्नीस सौ बहत्तर तिहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन ईस्वी में। तो भारत में हरित क्रांति की जो शुरुआत हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ छाछठ सड़सठ में। तो ये याद रखिएगा, जितने भी क्वेश्चन है सब आपके एग्जाम में पूछे हुए क्वेश्चन है और क्वेश्चन रिपीट भी करता है। विश्व का सबसे प्राचीन देश कौन है? नेपाल, चीन, ब्रिटेन और भारत। विश्व का सबसे प्राचीन देश हमारा अपना देश भारत है। क्वेश्चन नंबर 102, कपास का रेशा पौधे के किस भाग से प्राप्त होता है? तने से, जड़ से, फल से, पत्तों से। तो कपास का जो रेशा होता है वो किससे प्राप्त होता है? वो फल से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखें, क्वेश्चन नंबर 103, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम की सीमाएँ किस देश से, किस देश को छूती हैं? तो यहाँ पर देखिए चीन, भूटान, नेपाल, म्यांमार। तो जो ऑप्शन दिए हैं उसी में से हमें बताना है। तो उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, सिक्किम, ये सभी की सीमाएँ किससे टच होती हैं? नेपाल से टच होती हैं। न उड़ पाने वाली एकमात्र पंछी अंटार्कटिका में पाई जाती है। पेंगुइन, पेट्रल, अल्बाट्रोस, इनमें से कोई नहीं। न उड़ पाने वाली एक पक्षी मात्र, एकमात्र पक्षी जो है कि अंटार्कटिका में पाई जाती है। अंटार्कटिका आपको पता ही है, बहुत ही बर्फीला, बर्फीली जगह एक तरह से हम कह सकते हैं। तो यहाँ पर पेंगुइन आपने देखा भी होगा टेलीविजन में। क्वेश्चन नंबर 105 हम देखेंगे, पृथ्वी की ऊपरी सतह को कहते हैं जल संपदा, वन संपदा, मृदा संपदा और वायु संपदा। तो पृथ्वी की ऊपरी सतह को क्या कहते हैं? वो कहते हैं मृदा संपदा। ऊपरी सतह यानी कि मृदा, मिट्टी से है। क्वेश्चन नंबर 106, मराठों के आक्रमण के पूर्व पंजाब पर किसका शासन था? मोहम्मद शाह का, शाइस्ता खां का, नादिर शाह का, अहमद शाह अब्दाली का। मराठों के आक्रमण के पूर्व पंजाब पर किसका शासन था? तो अहमद शाह अब्दाली का शासन था। द ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 107 विदेशी कंपनियों के व्यापारिक केंद्रों को कहते थे बंगाल, कोठी, हवेली, दुकान। विदेशी कंपनियों के व्यापारिक केंद्रों को कहा जाता था, क्या कहा जाता था आपको पता ही है, कोठी कहा जाता था, जो अंग्रेजी कोठियाँ बनी होती थी, आपने पढ़ा भी होगा कहीं। क्वेश्चन नंबर 108 क्या है, निम्नलिखित में से कौन सा धात्विक खनिज है? अभ्रक, जिप्सम, तांबा और हीरा। तो यहाँ पर धात्विक खनिज पूछ रहा है, तो यहाँ पे सही आंसर हमारा हो जाएगा तांबा। क्वेश्चन नंबर 109 देखेंगे, हरित क्रांति विशेष रूप से संबंधित है कृषि उत्पाद से, पशुपालन से, कृषि उत्पाद में वृद्धि से, कृषि उत्पाद के व्यापार से। तो यहाँ पर हम ध्यान से देखें तो हरित क्रांति जो संबंधित है वो कृषि उत्पाद में वृद्धि से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 110 केंद्र सूची का विषय नहीं है, डाक एवं तार, बैंक, सिंचाई, रक्षा। तो केंद्र सूची का विषय जो सिंचाई आपने पढ़ा ही था अभी कि जो सिंचाई होता है ये राज्य सरकार का विषय होता है। और क्वेश्चन नंबर 111 है, क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का दूसरा बड़ा महाद्वीप एशिया, उत्तरी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और अफ्रीका। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का दूसरा बड़ा महाद्वीप है वो है उत्तरी America. Question number 112 Uttar Pradesh में तेल शोधक कारखाना आगरा, झांसी, मथुरा, लखनऊ। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। मथुरा तेल शोधक कारखाने की वजह से ही ताजमहल का कलर पीला पड़ रहा है। क्वेश्चन नंबर 113 भारत की संघीय कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख है लोकसभा अध्यक्ष, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। तो यहाँ पर हमारा जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा राष्ट्रपति। भारत की संघीय कार्यपालिका का संवैधानिक प्रमुख जो होता है वो राष्ट्रपति होता है। क्वेश्चन नंबर 114 भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना हुई थी एक अप्रैल 1935, एक अप्रैल 1945, एक अप्रैल 1955 और एक अप्रैल 1965। तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना यानी कि आरबीआई की स्थापना जो हुई थी वो हुई थी एक अप्रैल 1935 को। क्वेश्चन नंबर 115 हम देखते हैं, भारत में प्रमुख चावल उत्पादक प्रदेश झारखंड, राजस्थान, केरल, पश्चिम बंगाल। तो देखिए आपको ऑप्शन देखते ही पता चल गया होगा कि पश्चिम बंगाल इसमें सही है। क्वेश्चन नंबर 116 है, बाबरनामा बाबर द्वारा लिखित एक महाकाव्य है, कविताओं का संकलन है, आत्मकथा है, धार्मिक पुस्तक है। तो बाबरनामा जो कि बाबर के द्वारा ही लिखी गई है, ये बाबर की अपनी आत्मकथा है।
ऑटोबायोग्राफी। क्वेश्चन नंबर 117 मैंने एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान का साम्राज्य लगभग खो दिया। यह शब्द शेरशाह ने कहे थे। हुमायूं से चौसा युद्ध के बाद, मालदेव से युद्ध करने के बाद और राय सिंह की विजय के बाद, कन्नौज का युद्ध जीतने के बाद। मैंने एक मुट्ठी बाजरे, एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए हिंदुस्तान का साम्राज्य लगभग खो दिया। ये कहा था मालदेव से युद्ध करने के बाद, यानी कि आपका ब ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 118 मराठों का सर्वाधिक उत्थान संभाजी के काल में हुआ, शिवाजी के काल में हुआ, साहू जी के काल में हुआ और शाह जी के काल में हुआ। तो मराठों का जो सर्वाधिक उत्थान हुआ था वो हुआ था शिवाजी के काल में। और आपको पता है शिवाजी की जो अष्ट छाप प्रणाली, जिसमें अष्ट प्रधान भी हम कहते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण थी। डिटेल क्लास में हम सारी चीज़ें पढ़ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 119 है, विलय नीति का संबंध है नाना साहब से, डलहौजी से, टीपू सुल्तान से, हैदर अली से। तो विलय नीति को देखते ही आपको याद आ गया होगा राज्य हड़प करने की नीति डलहौजी, जिसको हम कहते हैं। और क्वेश्चन नंबर 120 और ये इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, क्योंकि हमने कहा था आपसे कि हम केवल थर्टी क्वेश्चन इस वीडियो में देखेंगे। संसद से तात्पर्य लोकसभा, राज्यसभा, लोकसभा, राज्यसभा तथा राष्ट्रपति, लोकसभा तथा राज्यसभा। तो दोस्तों जो हमारी संसद बनती है वो लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति को मिलाकर बनती है। तो आपको पता ही है कि संसद में जब भी कोई बिल पास होता है तो इसमें सबकी सबकी एक तरह से अनुमति या सबका समर्थन होता है, सबकी राय होती है, तभी कोई बिल पास हो पाता है। तो वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक करिएगा, चैनल पे नए होंगे तो सब्सक्राइब करिएगा और target UPTET CTET app पे भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे भी आपको डिटेल क्लास विद पीडीएफ सब कुछ देखने को मिलेगा। और वहाँ पे सबसे अच्छी बात क्या है कि आपको ऐड नहीं आएँगे तो फटाफट आप देख पाएंगे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye, love you all, जय हिंद।